दिल्ली विधान सभा के बाद नगर निगम यानिकी MCD में भी जाडू चल गई है बीजेपी को साफ कर बहुमत के साथ आम आदमी पार्टी का राज आ गया है दिल्ली की बड़ी के साथ छोटी सरकार भी केजरीवाल के हाथ में आ गई है अब तक के रुजानों और नतीजों में 250 वर्ड वाले दिल्ली MCD में आम आदमी पार्टी बीजेपी से निर्नायक बढ़त बना चुकी है MCD पर बीजेपी का 15 वर्षों का कबजा था लेकिन इस बार आपकी आधी वो साफ हो गई है कॉंग्रेस का तो ऐसा बुरा हाल दिख रहा है कि उसका वोट शेर धाई के अंक से नीचे जूलता दिख रहा है नमस्कार मैं हूश्यूबम गुपता और आप देख रही है जनरेट टाइम दिल्ली के लिए चुनाब बहुत बड़ा जटका है वार्ड वार्ड चुनाब नतीजों को गौर से देखें तो बीजेपी के लिए बहुत परिशान करने वाले संकियत है इस बार के चुनाब में बीजेपी दिल्ली के उन इलाकों में पीछे नजर आ रही है जहां उनकी अच्छी पकड मानी जाती है सिख वोटरों का रुजहान अब तक बीजेपी के पक्ष में एमसेडी चुनाबों में रहा है लेकिन इस वार वैसा दिखाई नहीं पड़ रहा है पश्चिमी दिल्ली के कई वार्ड जहां सिख मद्दाता निर्णायक भूमिका में हैं वहां पीजेपी पिछड रही है तिलक नगर में आम आदमी पार्टी ने जीत दर्च की है तिलक नगर में सिख मद्दाताओं की संख्या काफी अधिक है और यहां वो निर्णायक भूमिका में हैं तिलक नगर के वार्ड नंबर 101 से आम आदमी पार्टी के अशोक कुमार मनु ने जीत हासिल की है। उन्होंने बीजेपी के उमीदबार राजकुमार ग्रोवर को 2000 से अधिक वोटों से हराया है। वहीं तिलक नगर के साथ ही हरी नगर का इलाका जहां सिख मददाता निर्नायक घुमिका में हैं, वहां से आम आदमी पार्टी के राज़ेश कुमार लाड़ी बीजेपी उमीदबार श्याम सर्मा से आगे चल रहे हैं। पश्यमी दिल्ली के सिख बहुल इलाकों में आम आदमी पार्टी जिस तरीके से आगे बढ़ रही है, वो वीजेपी के लिए एक चिंता की बात है। तिलक नगर और हरी नगर के अलावा जनक पूरी विकास पूरी इन इलाकों में भी कई वार्ड में आम आदमी पार्टी अपनी बढ़त बनाए हुए हैं। जिस प्रकार से इस बार चुनाव में आम आदमी पार्टी ने MCD में भी केजरी वाल का नारा दिया था, वो इस बार काम्याब होता दिख रहा है। अब तक कि जो नतीजे सामने आए हैं उनमें आम आदमी पार्टी आगे चल रही है, भी नतीजे सामने आ रहे हैं, वो भाजपा के लिए परिशानी की बात जरूर है। आपका क्या कहना इन रुजानों पर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद।